ह pastor मैं इस वीडियो में हम बात करने वाले है इंटर्वीरलेटेड कॉसें साइत जो किसे कर रहा चलिए इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले यह question मैंने लिखा है question क्या है एक बार मैं read out कर देता हूं write a program to accept a code which is contents only digits from 0 to 9 and decodes in character इसका मतलब क्या हुआ कोई भी number हम देंगे और उस number को character में convert करवाना है clear point यह string class का question है यह बहुत बार पूछा गिया है ठीक है जैसे example के तौर पर हमने कुछ number लिखा है यह number इंटर करेंगे तो इसको क्या करेगा वो character में convert कर देगा clear जैसे यहां पर मैंने लिखा है capital A का जो आपका sky code value होता है जिसको बोलते हैं हम लोग A, S, C, I, I, A for American, S for standard, C for code, I for information and second I का मतलब होता है interchange clear point जो आपका capital A का 65 से 90 होता है क्योंकि 26 letter होता है और small A का 97 से लेके 122 तर ठीक है यह चीज़ें याद रखना I hope आप लोग को clear होगा पहले से याद होगा ठीक है वो पता हो कि हम क्या solve कर रहा है ठीक है चलिए हम एक class बना लेता है my string कुछ भी दे सकते हो class का name और यहाँ पर main method scanner से value लेना है तो आप user से value लेना है तो scanner class का object create कर लो ठीक है चलिए system.in अब इसको आपको import भी करना परेगा ठीक है न क्योंकि predefined class है और यह java.util package से dot star ठीक है चलिए अब यहाँ पर एक message दे देता है user को system.out.println enter कोड कोई भी कोड इंटर करो या इंटर मैं लिख देता हूं digits ठीक है कोई भी digits इंटर करो जो आपका इसमें match करना चाहिए इसके यह देखो ठीक है clear है पर चलिए अब जो इंटर किया हम उसको string type के variable में रख लेते हैं digits वाले variable का नेम कुछ भी दे सकते हो तो digits and then input.next line method यूज करना ठीक है string class का predefined method है अगर इसके बारे नहीं पता है तो आप previous वीडियो एक बार देख लो मेरा ठीक है यह temp variable temp variable मैं लिख भी देता हूं थोड़ो था is used to store इसका code value ठीक है clear point and then हम लूप लगाते हैं यहाँ पर int i equal to zero i less than digits dot length अब length method भी हमने discuss किया अच्छे से ठीक है यह भी आपको अगर जा clear net previous वीडियो देख लो क्योंकि length method क्या करता है कितने number of characters string के अंदर होता string object के अंदर उसको return करता है ठीक है number में ठीक है one है की two है की three है चली अब यहाँ पर क्या करेंगे भाई जो भी हम यहाँ पर number इंटर करेंगे तो वो string form में है और यह आपका condition अगर जा true है तो मैंने यहाँ पर तो क्या करेगा वो जीरो नंबर पोजिशन पर जो character होगा उसको हम डिजीट से convert करवा लेते हैं i से हमने character में रख लिया यह i will loop ठीक है and then temp plus equal to ch अब इस case में क्या होगा भाई इसको हमने जो भी इसका character होगा हमने यहाँ पर रख लिया ठीक है और यह क्या करेगा भाई यह temporary all is used to store the sky code value ठीक है इसका icon then हमने इसमें रख लिया अब इसको मैं क्या करूंगा मैंने यहाँ पर लिखा देखो यह number जो है आपका 65 से लेके 90 तग यह 97 से लेके 102 22 अगर इन में से कोई भी number enter होता है तो वो क्या करेगा convert करवा देना है आपको character start typecast करके print करवा देना है तो पहले यहाँ पर क्या करना परेगा इसको integer में convert करना परेगा int a equal to कुछ भी ले सकते वरियेवल का नेम a b c d मैंने a लिया है integer dot parse int parse int और यहाँ पर पास करती है मैंने tab को चली अब क्या होगा जैसे इसमें character आया उसको हमने integer में convert कर लिया अब condition लगा देता हूं इस integer को check कर लेता हूं अगर जहां आपका greater than 65 है यह में जो आया और और नहीं क्योंकि दोनों चेक करना है तो यहाँ पर आपको दोनों चेक करना है तो इसके इसमें a less than 90 यहां पर लगाना है आपको क्योंकि आपको small भी चेक करना है यह तो capital a to z का है value ठीक है यहां पर आपको small a to z का तो greater than equal to 97 हो and a less than equal to 122 ठीक है और भी लगा सकते हो इसके अंदर तो यहां पर आपको क्या लगाना है यहां पर यहां पर देखो यहां पर और यूज करना है क्योंकि यह दोनों तो इस दोनों के बीच में हो ठीक है 65 से लेके 90 तक यह दोनों logically correct होगा तब ही यह चलेगा ठीक है और नहीं तो नहीं तो यहां पर और यूज करो नहीं तो इन दोनों के बीचे करेगा ठीक है ठीक है न चलो अब सही है और यहां पर आप ऐसे करते हो चले ड़न अगर जहां इसा है तो मैं करा लेता हूं यहां system.out.println और यहां पर मैं कर दूँगा उसको मुझे चाहिए करेक्टर में तो मैं करेक्टर के साथ टाइब कास्ट करती है और टैम को मैंने यहां पर खाली करती है चले ड़न लॉजिक तो सही लगा है अब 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 कंप्लीट हो गया हमारा एक बार कंपाइल करके देखते हैं को एरर आएगा तो सॉल्व करेंगे चलिए compiler open मेरा जो फोल्डर है वो है डेक्स्टॉप है तो cd desktop cd java नाम का फोल्डर है जावा सी str8.java file का नेम है मेरा अच्छा यहां पर error आ रहा है क्या हुआ है हमने यहां पर semicolon छोड़ दिया है तो बारी इसको पहले हम प्रिंट कराते हैं इसको हम कॉपी करते हैं और यहां पर पेस्ट करते हैं चलिए इंटर करते हैं तो यह प्रिंट हो रहा है ब्लू यह इंटर क्यों दे रहा है चलिए फिर से एगवर कंपाइर कर लेते हैं हम पुछ पोड ही चला के देखते हैं 101 देखो बिल्कुल चल रहा है अब मैंने यह आपर दिया 101 आपका 97 दे देता हूं 97 आपका किसका होता है स्मॉल एक हा और स्विकल्य खार और सिक्स्टि-फाइब यह 2 चल रहा है बिल्कुल सही tent आपका इसके नोος मिन प्रमट कर दो निव छाहा है कोई भी सेट आफ नंबर एक ले लो चीक है और उसको इंटर करोगे तो उसको वो कारेक्टर में कर देगा अब नीव लाइन में क्यों आ रहा है भाई अच्छा हमने यहां पर प्रिंट लगाया इस होज़स चलिए एक बार और करते हैं 97-98-99-100 यह दे दिया मैंने इसका जा मैं कैपिटल का दे दो मैं एक काम करता हूं इसको पहले कंपाइल करनो कि न्यू लाइन में जा रहा है चलिए हमने यहां पे लिखा 65 66 67 68 चलिए देखते हैं A B C D विल्कुल सही चल रहा है ठीक है यह हमारा है प्रोग्राम ठीक है कोई भी नंबर इंटर कर रहे हो आप किसमें करेक्टर में यह कोईसिन बहुत बार पूछा गया है वेरी इंपोर्टेंट है इसे में मैंने आपको बताया इसको बनाने का दो-तीन और तरीका है क्लीर है किसी को डाउट रहता था कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो वीडियो को पॉस करलो पॉस करके नोट कर लो को नोट करके प्रैक्टिकल करो प्रैक्टिकल करोगे तभी लोजिक क्लियर रहेगा ठीक है ना डन लाइक करो कमेंट करो सस्क्राइब करो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू बाबाई